गुड मॉर्निंग क्लास। पिछले लेक्चर में हम लेक्चर नंबर दस जो था हमारा, उसमें हम क्लास ट्वेल्थ Chemistry के Solid state के जो टॉपिक शुरू किया था हमने, वो था हमारा इम्परफेक्शन इन सॉलिड्स या फिर ठोसों में अपूर्णताएँ, जो कि अभी हमारा कंप्लीट नहीं हुआ था, जिसमें कि हमने जो है कवर कर लिया था, ठोसों में अपूर्णताएँ पढ़ लिया था, उसके बारे में कवर अप कर लिया था। उसके बाद हमने जो है उसके टाइप को पढ़ लिया था, बिंदु दोष हो गया, रेखीय दोष। उसके बाद हमने जो है बिंदु दोष के टाइप में जो है स्टाइकियोमेट्रिक जो डिफेक्ट था वो कंप्लीट कर लिया था। आज जो हमारा टॉपिक होगा, जो कि हमारा इनकम्प्लीट रह गया था, वो है हमारा अशुद्धता दोष, यानी कि Impurity defects. अशुद्धता दोष को भी हम दो टाइप से पढ़ेंगे। एक होता है फर्स्ट वन जो हमारा है आयनिक ठोसों में अशुद्धि दोष, और जो सेकंड वन होगा सहसंयोजी ठोसों में अशुद्धि दोष। तो चलिए स्टूडेंट शुरू करते हैं अशुद्धता दोष। अशुद्धता दोष पहले होता क्या है, उसके बाद हम इसमें कवर अप करेंगे कि आयनिक ठोसों में अशुद्धि दोष क्या होते हैं और सहसंयोजी ठोसों में अशुद्धि दोष क्या होते हैं। तो अशुद्धि दोष क्या होता है, जब भी हम किसी क्रिस्टल में कोई बाह्य पदार्थ की अशुद्धि मिलाते हैं तो हमें जो है जो दोष उत्पन्न होता है वहाँ पर उसे अशुद्धि दोष या त्रुटि दोष कहते हैं। जब भी हम जो है कोई बाह्य पदार्थ की अशुद्धि मिश्रित करते हैं किसी क्रिस्टल में, तो वहाँ पर जो दोष उत्पन्न होता है उसे अशुद्धि दोष कहते हैं। और अशुद्धि दोष क्रिस्टलों को महत्वपूर्ण गुण जो है प्रदान करने के साथ साथ क्रिस्टलों की उपयोगिता में भी वृद्धि करते हैं। दूसरी लैंग्वेज में हम कह सकते हैं कि किसी शुद्ध पदार्थ के क्रिस्टल में किसी बाह्य पदार्थ की थोड़ी मात्रा मिलाने के बाद जो उसमें दोष उत्पन्न करने का प्रक्रम होता है डोपिंग कहलाता है। वो क्या कहलाता है? डोपिंग। जब भी हम जो है किसी क्रिस्टल में किसी बाह्य पदार्थ की थोड़ी अशुद्धि मिलाते हैं तो उसमें जो दोष उत्पन्न करने का, इस प्रकार से जो दोष उत्पन्न करने का प्रक्रम होता है, प्रोसेस होता है, उसे डोपिंग कहते हैं। और इस प्रकार से जो निर्मित दोषयुक्त क्रिस्टल होता है, जो कि इस प्रकार से हमें जो है जब हम डोपिंग करते हैं तो उससे जो क्रिस्टल हमें प्राप्त होता है उसे कहते हैं डोपित क्रिस्टल। Impurity defect को हम जो है इस दिए गए एग्जाम्पल की मदद से भी समझ सकते हैं। आपको दिख रहा होगा कि NaCl का जो है क्रिस्टल फॉर्म में यहाँ पर दिया गया है, तो इसमें जो है पहले जो है ये ऑर्डर तरीके से इसमें जो है आयन अरेंज है, लेकिन जब भी हम जो है कोई बाह्य अशुद्धि मिलाते हैं, जैसे कि यहाँ पे जो है ये स्ट्रॉन्शियम मिला दिया, तो इसके बाद जब हम इसमें स्ट्रॉन्शियम मिलाएंगे तो यहाँ पर जो है पहले जो क्या हो जाएगा, दोष उत्पन्न हो जाएगा। और यहाँ पर जो एक सोडियम आयन की जगह पे, यहाँ पर सोडियम आयन की जगह पे जो है स्ट्रॉन्शियम टू पॉजिटिव ने ले ली है, एस आर टू पॉजिटिव ने, और एक यहाँ पर रिक्तिका की फॉर्मेशन हो गई, यानी कि फॉरेन एटम जो है कोई बाह्य परमाणु जो है यहाँ पर क्रिस्टल में दोष उत्पन्न कर रहा है। तो इस प्रकार के दोष को जो है Impurity defect कहा जाता है।
अर्थात जब किसी क्रिस्टल में उसके धनायन का स्थान किसी अन्य धातु के धनायन द्वारा ले लिया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? अशुद्धता दोष कहते हैं। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि सोडियम जो हमारा कैटायन था उसकी जगह पे जो है स्ट्रोंशियम कैटायन आ गया है। अब नेक्स्ट बात करते हैं आयनिक ठोसों में अशुद्धि दोष, जो कि हमारा अभी हमने जो एग्जाम्पल लिया था NaCl में Na positive की जगह पे जो है स्ट्रोंशियम टू पॉजिटिव आ गया था, ये भी आयनिक ठोस में ही अशुद्धि दोष का एग्जाम्पल था। तो आयनिक ठोसों में अशुद्धि दोष क्या होता है? जब किसी क्रिस्टल में उसके कैटायन यानी कि धनायन का स्थान किसी अन्य धातु के धनायन द्वारा ले लिया जाता है तो इस प्रकार का दोष यहाँ पर उत्पन्न होता है। और आयनिक ठोसों में अशुद्धियों के आयनों को प्रवेश कराने पर अशुद्धि दोष उत्पन्न किया जा सकता है। और जब अशुद्धियों के आयन की संयोजकता शुद्ध पदार्थ में उपस्थित आयन की संयोजकता से अलग होती है तो क्या होता है? रिक्तियाँ उत्पन्न हो जाती है। जैसे कि NaCl में जो है वहाँ पर एक रिक्ति उत्पन्न हो रही थी और एक Na positive की जगह पे जो है कौन चला गया था? Strontium two positive. आयनिक ठोसों में अशुद्धि दोष का जो एग्जाम्पल था NaCl वाला, ये जो अभी हमने किया, इसमें क्या हो रहा था? NaCl के क्रिस्टल में दो Na positive का स्थान जो है कौन ले रहा है? स्ट्रोंशियम टू पॉजिटिव ले रहा है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे जो है ये दो Na positive ion में पहले रिक्तियाँ फॉर्म हो जाती है और उसके बाद जो है एक Na positive के स्थान पे स्ट्रोंशियम टू पॉजिटिव आ जाती है और एक यहाँ पर रिक्तिका सेम रह जाती है। तो यहाँ पर क्या होता है, फॉरेन एटम ने जो है यहाँ पर अपनी जगह क्रिस्टल में ले ली है, जिसके कारण हम यहाँ पर आयनिक ठोसों में अशुद्धि दोष उत्पन्न हो जाता है। इसी तरीके से हम दूसरा एग्जाम्पल ले सकते हैं आयनिक ठोसों में अशुद्धि दोष का, जो कि सिल्वर क्लोराइड में जो है यहाँ पर जो Ag है, Ag दो Ag positive की जगह पे जो है यहाँ पर कैडमियम, कैडमियम टू पॉजिटिव ने ले ली है। तो यहाँ पर जो है ये फॉरेन, फॉरेन एटम ने जो है यहाँ पर क्रिस्टल में प्रवेश कर दिया है, जिसके कारण से जो है यहाँ पर एक रिक्तिका फॉर्म हो गई और एक कैडमियम टू पॉजिटिव ने अपनी जगह जो है यहाँ पर किसकी जगह पे आ गई है, Ag positive की जगह पे, सिल्वर पॉजिटिव की जगह पे। तो इस प्रकार से जो है ये यहाँ पर आयनिक ठोसों में अशुद्धि दोष को हम समझ सकते हैं। अतः हम कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि जब भी जो है क्रिस्टल में उसके कैटायन का स्थान जो है, इसके कैटायन का स्थान जो है किसी अन्य धातु के कैटायन द्वारा ले लिया जाता है तो इस प्रकार का दोष उत्पन्न होता है। जैसे कि यहाँ पर जो है एजी, एजी पॉजिटिव की जगह पे जो है कैडमियम टू पॉजिटिव ने ले ली और इसके कारण जो यहाँ पर दोष उत्पन्न हो रहा है AgCl के क्रिस्टल में, उसे जो है आयनिक ठोसों में अशुद्धि दोष कहते हैं। इस प्रकार से तो हमारा आयनिक ठोसों में अशुद्धि दोष है वो कंप्लीट होता है। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट सहसंयोजी ठोसों में अशुद्धि दोष।
तो सहसंयोजी ठोसों में अशुद्धि दोष को समझने से पहले हम बात करते हैं कि सहसंयोजी ठोस होते क्या है। सहसंयोजी ठोस वे ठोस होते हैं जिनके परमाणु के मध्य में जो है सहसंयोजी आबंध पाया जाता है, यानी कि कोवलेंट बॉन्ड पाया जाता है। तो बात करते हैं कोवलेंट बॉन्ड क्या होता है, सहसंयोजी आबंध क्या होता है। सहसंयोजी वे रासायनिक आबंध होते हैं जिनमें कि क्या होता है, इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है। जैसे कि कार्बन हो गया आपका, सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम हो गया, यानी कि जिनके बैलेंस इलेक्ट्रॉन, संयोजी इलेक्ट्रॉन जो है चार होते हैं। ये क्या कर सकते हैं, ये किसी दूसरे एटम से जो है चार इलेक्ट्रॉन ले भी सकते हैं और किसी दूसरे एटम को चार जो है दे भी सकते हैं, यानी कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है। और आवर्त सारणी में पी ब्लॉक के ग्रुप 14 में उपस्थित जर्मेनियम और सिलिकॉन जो है उपधातु के समान व्यवहार करते हैं और यही जो है सहसंयोजी ठोसों का निर्माण भी करते हैं। तो अब समझते हैं हम कि सहसंयोजी ठोसों में अशुद्धि दोष किस प्रकार से होता है, समूह चौदह में कौन-कौन सी अशुद्धियाँ मिलाई जाती है, तो इसको हम अब नेक्स्ट समझते हैं। इस स्ट्रक्चर में जो है यहाँ पर सिलिकॉन का जो है ये बॉन्डिंग स्ट्रक्चर दिखाया गया है कि किस प्रकार से जो है सिलिकॉन के जो है अपना ऑक्टेट को कंप्लीट करता है। यहाँ पर जो है इलेक्ट्रॉनों की शेयरिंग हो रही है। सिलिकॉन के जो संयोजी कोष में इलेक्ट्रॉन होते हैं वो होते हैं चार, तो ये एक दूसरे से जो है चार चार इलेक्ट्रॉनों की शेयरिंग करके जो अपने ऑक्टेट को फुलफिल करता है। सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम जो हो गया, ये जो है कार्बन हो गया, ग्रुप 14 के एलिमेंट है। और कौन से ब्लॉक के, पी ब्लॉक के एलिमेंट होते हैं। और कौन से ग्रुप में आते हैं, ग्रुप 14 में। तो जब ग्रुप 14 में जो है कोई बाह्य अशुद्धि मिलाई जाती है, कोई भी एक्स हो गया यहाँ पर, तो वो कौन कोई से भी ग्रुप की हो सकती है, इसको हम नेक्स्ट देखते हैं। तो जब ग्रुप 14 की ठोसों में जो है बाह्य अशुद्धि मिलाई जाती है तो इस प्रकार से जो दोष उत्पन्न होता है उसे सहसंयोजी ठोसों में अशुद्धि दोष कहते हैं। अभी मैंने बताया था आपको कि पी ब्लॉक के समूह चौदह में जो उपस्थित जर्मेनियम और सिलिकॉन होते हैं वो उपधातु के समान व्यवहार करते हैं, अर्थात अर्धचालक के समान व्यवहार करते हैं, जिनकी चालकता की परास, परास क्या होती है, चालक और कुचालक के बीच में होती है, वो अर्धचालक कहलाते हैं। और साथ ही ये जो एलिमेंट है ये सहसंयोजी ठोसों का भी निर्माण करते हैं। और जर्मेनियम और सिलिकॉन में ताप के ताप को बढ़ाने के साथ ही जो है चालकता में वृद्धि होती है। और इसी प्रकार जो है इन उपधातुओं यानी किन्हें किनके सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम हो गया, इन उपधातुओं में अशुद्धियाँ मिलाने पर भी हम जो है इनकी चालकता में वृद्धि करते हैं। तो इस प्रकार से जो यहाँ पर अशुद्धि दोष आएगा उसे जो है सहसंयोजी ठोसों में अशुद्धि दोष कहेंगे। और यही कारण है कि जर्मेनियम और सिलिकॉन जो होते हैं ये उपधातुएं जो होती है ये अर्धचालक इन्हें बोला जाता है। अर्धचालक का मतलब जिनकी चालकता जो है कुचालक और चालक के बीच में होती है।
और जर्मेनियम और सिलिकॉन की चालकता बढ़ाने के लिए जो है क्या होती है, इनमें दो प्रकार की अशुद्धियाँ मिलाई जाती है। पहली जो है पाँचवें ग्रुप की उपधातुएँ जैसे आर्सेनिक हो गया, एंटीमनी हो गया, इनकी अशुद्धियाँ मिलाई जाती है तो अशुद्धि दोष उत्पन्न होता है। और जो दूसरी अशुद्धि मिलाई जाती है तृतीय ग्रुप या फिर थर्टीन समूह की जो धातुएँ होती हैं, गैलियम हो गया, इंडियम हो गया, इनकी अशुद्धियाँ जो है ग्रुप फोर्टीन के तत्वों के साथ मिलाई जाती है। तो इस प्रकार से जो दोष यहाँ पर उत्पन्न होगा यहाँ, तो उसे क्या बोलेंगे, सहसंयोजी ठोसों में अशुद्धि दोष। तो अब हम इसको नेक्स्ट अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करते हैं किस प्रकार से जो है यहाँ पर ग्रुप थर्टीन की अशुद्धि जो है ग्रुप फोर्टीन में मिलाई जाती है और किस प्रकार से फिफ्टीन की फोर्टीन के साथ। ये यहाँ पर जो है ग्रुप फोर्टीन के एलिमेंट है, कार्बन हो गया, सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम हो गया। इन्हीं में जो है कोई बाह्य अशुद्धि मिलाकर जो है इनकी चालकता का मान जो है बढ़ा दिया जाता है। चालकता को बढ़ाने के लिए जो है इनमें अशुद्धि मिलाई जाती है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर चार इलेक्ट्रॉन जो है इसके संयोजी कोश में होते हैं ग्रुप फोर्टीन के। ग्रुप फोर्टीन के यानी कि जो बैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं वो चार होते हैं। तो यहाँ पर इसीलिए जो है चार इलेक्ट्रॉन जो है तीनों में दिखाए गए हैं। यहाँ पर जो स्ट्रक्चर है ये सिलिकॉन की बॉन्डिंग यहाँ पर दिखाई गई है कि यह किस प्रकार से जो है दूसरे सिलिकॉन से जो है शेयरिंग इलेक्ट्रॉन की कर रहा है और अपना ऑक्टेट को जो है ये फुलफिल कर रहा है। इन ग्रुप फोर्टीन के तत्वों में जब भी जो है ग्रुप थर्टीन और ग्रुप फोर्टीन के एलिमेंट की अशुद्धियाँ मिलाई जाती है तो इस प्रकार से जो अशुद्धि दोष उत्पन्न होता है उसे जो है सहसंयोजी ठोसों में अशुद्धि दोष कहते हैं। और जो ग्रुप फोर्टीन के एलिमेंट होते हैं उन्हें उपधातु कहा जाता है। जो जर्मेनियम हो गया, सिलिकॉन हो गया, तो इनमें अशुद्धियाँ मिलाने पर तथा ताप में वृद्धि करने से चालकता में वृद्धि की जाती है। जो हम इसमें अशुद्धियाँ मिलाते हैं तो इसकी चालकता का मान बढ़ाने के लिए जो है इनमें अशुद्धियाँ मिलाई जाती है। इसीलिए जो है जर्मेनियम और सिलिकॉन जो उपधातुएँ होती हैं इनको जो है semiconductor यानी कि अर्धचालक कहा जाता है। अर्धचालक मतलब जिनकी चालकता का मान, कंडक्टिविटी के मान जो है चालक और अचालक के मध्य में होता है। सहसंयोजी ठोसों में अशुद्धि दोष के कारण जो है दो प्रकार के अर्धचालक का निर्माण होता है। जो फर्स्ट वन हमारा है एन टाइप अर्धचालक और जो सेकंड वन है पी प्रकार के अर्धचालक। जब भी हम जो है ग्रुप फोर्टीन में ग्रुप थर्टीन और ग्रुप फिफ्टीन की अशुद्धियाँ मिलाते हैं तो हमें जो है एन टाइप के अर्धचालक और पी टाइप के अर्धचालक जो है प्राप्त होते हैं।
यहाँ पर जो है इस प्रकार से आप इसको समझ सकते हैं कि यहाँ पर जो है ये सिलिकॉन जो है ग्रुप फोर्टीन का एलिमेंट है। यहाँ पर ग्रुप थर्टीन और ग्रुप फिफ्टीन की जो भी अशुद्धियाँ मिलाई जाएगी उसके बाद जो है हमें दो प्रकार के अर्धचालक का निर्माण होगा। एक होगा एन टाइप अर्धचालक और दूसरा होगा पी टाइप semiconductor. तो अब नेक्स्ट हम समझते हैं कि किस प्रकार से जो है जब हम ग्रुप थर्टीन की अशुद्धियाँ मिलाती है तो कौन से प्रकार का हमें अर्धचालक प्राप्त होता है, और जब भी हम ग्रुप फोर्टीन में ग्रुप फिफ्टीन की अशुद्धियाँ मिलाते हैं तो किस प्रकार का अर्धचालक हमें प्राप्त होता है। अभी मैंने आपको बताया कि ग्रुप फोर्टीन के जो भी एलिमेंट होते हैं उनके संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो है चार होती है, और जो ग्रुप थर्टीन के होते हैं उनके संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या तीन होती है। इसमें तीन होती है, ग्रुप फोर्टीन में चार होती है और ग्रुप फिफ्टीन में पाँच होती है। संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो है ग्रुप थर्टीन में तीन, ग्रुप फोर्टीन में चार और ग्रुप फिफ्टीन में पाँच होती है। ग्रुप थर्टीन के एलिमेंट हो गया बोरोन हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, गैलियम हो गया, गैलियम हो गया। तो जब भी जो है हम यहाँ पर ग्रुप थर्टीन के अशुद्धि जो है ग्रुप फोर्टीन में मिलाएंगे तो यहाँ पर अशुद्धि दोष उत्पन्न होगा। लेकिन हमें अब ये देखना है कि किस प्रकार का अर्धचालक का यहाँ पर निर्माण होता है। तो जब भी जो है हम यहाँ पर ग्रुप थर्टीन के एलिमेंट को जो है ग्रुप फोर्टीन के एलिमेंट में मिलाते हैं तो हमें अशुद्धि उत्पन्न होती है। यहाँ पर आपको इस स्ट्रक्चर में दिख रहा होगा कि यहाँ पर जो सिलिकॉन था उसकी जगह पे जो है एल्यूमिनियम आ गया, और हमें पता है कि एल्यूमिनियम के जो बैलेंस इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है वो तीन होती है। तो यहाँ पर जब बॉन्डिंग होगी तो यहाँ पर जो है एल्यूमिनियम जो है सिलिकॉन के तीन संयोजी इलेक्ट्रॉन से बॉन्डिंग करके जो है यहाँ पर बॉन्ड फॉर्म कर लेगा, लेकिन जो सिलिकॉन का चौथा इलेक्ट्रॉन है वहाँ पर जो है उसके लिए जो है कोई इलेक्ट्रॉन शेष नहीं रहता है, जिसके कारण जो है यहाँ पर क्या होता है, होल की फॉर्मेशन हो जाती है, रिक्तिका का निर्माण हो जाता है। और इसी रिक्तिका के निर्माण से जो है यहाँ पर इलेक्ट्रि इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट यानी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो जाती है। तो जब जो है यहाँ पर होल की फॉर्मेशन होती है, जब भी जो है हम ग्रुप थर्टीन की अशुद्धियाँ जो है ग्रुप फोर्टीन में मिलाते हैं तो यहाँ पर क्या होता है, तीन जो संयोजी इलेक्ट्रॉन होते हैं वो सिलिकॉन के चार तीन संयोजी इलेक्ट्रॉन से तो बॉन्ड कर बॉन्ड फॉर्म कर लेते हैं, लेकिन जो चौथा संयोजी इलेक्ट्रॉन होता है सिलिकॉन का उसके लिए जो है यहाँ पर शेष नहीं बचता है कोई भी इलेक्ट्रॉन, तो जिसके कारण से जो है वहाँ पर रिक्तिका का निर्माण हो जाता है, अर्थात होल का निर्माण हो जाता है। और इस प्रकार से जो है यहाँ पर जो है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो जाती है। इसलिए जो है इसे होल का निर्माण होने के कारण जो है इसे यहाँ पर क्या कहा जाता है, पी टाइप semiconductor.
अर्थात जब शुद्ध सिलिकॉन में जो है इंडियम या फिर गैलियम हो गया या फिर एल्यूमिनियम की अशुद्धियाँ मिलाई जाती है तो अशुद्धि का जो परमाणु होता है, अर्थात जो हमारा यहाँ पर अशुद्धि का परमाणु है वो क्या है, एल्यूमिनियम है, तो वह क्या करता है कि सिलिकॉन के जालक में जर्मेनियम परमाणु के स्थान ग्रहण कर लेता है। जैसे कि यहाँ पर जो है एल्यूमिनियम ने जो है यहाँ पर सिलिकॉन की जगह पे आ गया है, अर्थात यहाँ पर जो है ये सिलिकॉन का कोई क्रिस्टल था यहाँ पर जो, अब यहाँ पर जो अशुद्धि मिलाई हमने तो यहाँ एल्यूमिनियम जो है सिलिकॉन की जगह पे आ गया है। और जो अशुद्धि के अशुद्धि परमाणु जो होता है हमारा अशुद्धि यानी कि जो एल्यूमिनियम है इसके बाह्यतम कक्ष में तीन इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वह निकटवर्ती तीन सिलिकॉन परमाणुओं के साथ सहसंयोजी आबंध बना लेते हैं। जिस प्रकार से जो है यहाँ पर ये दिख रहा होगा रेड ब्लैक में, इन्होंने जो है एल्यूमिनियम के तीन संयोजी इलेक्ट्रॉनों ने जो है सिलिकॉन के तीन संयोजी इलेक्ट्रॉनों के साथ सहसंयोजी आबंध बना लिया है। लेकिन यहाँ पर जो एल्यूमिनियम का सॉरी जो सिलिकॉन का चौथा जो बंध बनाने के लिए यहाँ पर क्या हो जाता है, इलेक्ट्रॉन की कमी हो जाती है, और जिसके कारण जो है यहाँ पर क्या हो जाता है, रिक्तिका का निर्माण हो जाता है। हमें पता है कि क्रिस्टल में सभी परमाणुओं की प्रकृति जो है चार सहसंयोजी बंध बनाने की होगी। इसके लिए जो यहाँ पर हमें पता है कि यहाँ पर क्या होगा, चार सहसंयोजी आबंध बनाने की प्रकृति होगी। लेकिन यहाँ पर अशुद्धि के परमाणु द्वारा जो है एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने का प्रयास रहता है, जिसके कारण जो है यहाँ पर इलेक्ट्रॉन अशुद्धि के रूप में परमाणु वाली रिक्तिका में निकटवर्ती सिलिकॉन से आता है, और जहाँ से यह इलेक्ट्रॉन आएगा वहाँ पर एक रिक्ति उत्पन्न होगी जो कि यहाँ पर ये होल क्रिएट हो रहा है। तो इसके कारण जो है यहाँ पर क्या होगा, इलेक्ट्रॉन जो है यहाँ पर मूव करने लग जाएंगे, यानी कि इलेक्ट्रॉनों की यहाँ पर जो है इधर उधर घूमने शुरू हो जाएंगे ये, और जिसके कारण से जो है यहाँ पर अशुद्धि मिलाने के बाद जो है यहाँ पर इसकी चालकता का चालकता का मान बढ़ जाता बढ़ जाता है और चालकता में वृद्धि हो जाती है। क्योंकि यहाँ पर जो है यह चा, इस चालकता का मान जो है धना, ये जो पॉजिटिव रिक्तियों के कारण हो रहा है, तो इसलिए इसे जो है पी टाइप semiconductor कहेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये होल के कारण जो है यहाँ पर कंडक्टिविटी जनरेट हो रही है, तो इसके कारण से जो है इसे पी टाइप semiconductor कहा जाता है। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं एन टाइप semiconductor की। तो यहाँ पर जो है पी टाइप में जो है यहाँ पर ग्रुप थर्टीन की अशुद्धियाँ मिलाई और ग्रुप उसमें क्या होगा पी एन टाइप अर्धचालक में, यहाँ पर पी एन टाइप अर्धचालक में जो है हम ग्रुप फिफ्टीन की अशुद्धियाँ जो है ग्रुप फोर्टीन में मिलाएंगे तो हमें जो है यहाँ पर जो अर्धचालक प्राप्त होता है उसे एन टाइप अर्धचालक कहेंगे। तो उसको समझते हैं हम नेक्स्ट।
यहाँ पर जो है ये ग्रुप फिफ्टीन के एलिमेंट है, नाइट्रोजन हो गया, फास्फोरस हो गया, आर्सेनिक हो गया। इनके जो संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है पाँच होती है। हमने जो यहाँ पर ग्रुप फोर्टीन का एलिमेंट सिलिकॉन लिया जिसके संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या चार है, और ग्रुप फिफ्टीन में जो है आर्सेनिक लिया है जिसके संयोजी इलेक्ट्रॉन कितने हैं, पाँच है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि जब शुद्ध सिलिकॉन में आर्सेनिक या फिर एंटीमनी की अशुद्धियाँ मिलाई जाती है तो अशुद्धि का परमाणु यानी कि जो आर्सेनिक होगा वह क्या करेगा, वह जो है सिलिकॉन जालक में प्रवेश कर जाएगा। जो कि यहाँ पर सिलिकॉन का नेटवर्क दिखाया गया है, इसमें जो है जब हम आर्सेनिक की अशुद्धियाँ मिलाएंगे तो इसमें जो है एक सिलिकॉन की जगह ले लेगा। और आर्सेनिक के बाह्यतम कक्ष में उपस्थित पांच संयोजी इलेक्ट्रॉनों में से क्या होगा, चार जो है सिलिकॉन के इलेक्ट्रॉनों के साथ जो है सहसंयोजी आबंध बना लेते हैं, लेकिन जो पांचवा इलेक्ट्रॉन जो है वो स्वतंत्र अवस्था में गतिशील रहता है। जो यहाँ पर पांचवा इलेक्ट्रॉन होगा उसके वह जो है यहाँ पर स्वतंत्र हो जाएगा, और इसके कारण जो है स्वतंत्र इलेक्ट्रॉन सामान्य रूप से जो है विद्युत प्रवाहित करने में सहायक होते हैं। तो इलेक्ट्रॉन के कारण यहाँ पर क्या होगी, इलेक्ट्रॉनों की अधिकता होगी। पी टाइप में क्या हो रहा था, होल जनरेट हो रहे थे, लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, एक इलेक्ट्रॉन जो है शेष रह रहा है। तो इसी इलेक्ट्रॉन के कारण जो यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होगी। तो इस प्रकार से जो है इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह के कारण जो चालकता यहाँ पर उत्पन्न होगी उसे कहेंगे एन टाइप semiconductor. अर्थात इस प्रकार अशुद्धि युक्त सिलिकॉन को जो है, अशुद्धि युक्त सिलिकॉन के नेटवर्क को यानी कि सिलिकॉन के जालक को जो है एन टाइप semiconductor कहा जाता है। इस प्रकार से जो है हमारा अशुद्धता दोष यानी कि Impurity defect, आयनिक ठोसों में अशुद्धि दोष, सहसंयोजी ठोसों में अशुद्धि दोष और एन टाइप semiconductor और पी टाइप semiconductor जो है कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में जो है हम अब non stoichiometric defect cover up करने की कोशिश करेंगे, जिसमें कि जो है हम धातु आधिक्य दोष और धातु न्यूनता दोष या फिर अधातु आधिक्य दोष को पढ़ेंगे। तो थैंक यू स्टूडेंट. इस प्रकार से जो है हमारा स्टोइकियोमेट्रिक डिफेक्ट और अशुद्धता दोष कंप्लीट होता है। और नेक्स्ट जो हमारा इसका पार्ट थ्री होगा लेक्चर नंबर टेन का, उसमें हम non stoichiometric defect को कवर करेंगे। Thank you student.